नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। जी हां दोस्तों, आपको यहां पर देखने को मिलेंगी आज दिन भर की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार Breaking News अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। नाडिया दुष्कर्म मामला, अपने बयान पर घिरी ममता बनर्जी, एक और टीएमसी सांसद ने जताया विरोध। जी हां दोस्तों, तृणमूल कांग्रेस सांसद महुआ मोइत्रा के बाद पार्टी के एक अन्य वरिष्ठ नेता सौगत राय ने गुरुवार को पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की ओर से हांसखाली में नाबालिग से हुए दुष्कर्म और मौत के मामले में दिए गए बयान पर अप्रत्यक्ष रूप से विरोध जताया है। दमदम लोकसभा क्षेत्र से तीन बार के सांसद राय ने परोक्ष रूप से नादिया जिले के हांसखाली में एक नाबालिग लड़की से दुष्कर्म को मुख्यमंत्री की ओर से मामूली घटना और लव एंगल संबंध करार दिए जाने का खंडन किया, जिसकी बाद में मृत्यु हो गई थी। राय ने यहां एक सार्वजनिक कार्यक्रम में भाग लेते हुए कहा कि एक महिला मुख्यमंत्री के रहते हुए एक महिला के खिलाफ अपराध की एक भी घटना अस्वीकार्य है। उन्होंने कहा कि हम सभी महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार की घटनाओं से चिंतित है। ऐसे मामलों में एक शून्य सहनशीलता का दृष्टिकोण अपनाया जाना चाहिए। यहां तक कि महिला दुष्कर दुर्व्यवहार की एक भी घटना एक महिला मुख्यमंत्री वाले राज्य के लिए शर्म की बात है। इसे बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए और ऐसी घटनाओं के बाद तत्काल कार्यवाही की जानी चाहिए। मुझे यकीन है कि पुलिस मामले की जांच करेगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कुर्सी छीनने के बाद इमरान खान का पहला भाषण, कहा अब पहले से ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा, मेरी सरकार गिराने आधी रात को सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए गए। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान के पूर्व वजीर आजम और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि पीटीआई के अध्यक्ष इमरान खान ने इशारों इशारों में अदालतों और फौज को धमकी दे डाली। सरकार गिरने के बाद वह पहली बार आवाम के सामने आए। दोस्तों, पेशावर की रैली में कहा कि अविश्वास प्रस्ताव पारित होने से कुछ देर पहले आधी रात को सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए गए। जब मेरी सरकार थी तब मैं खतरनाक नहीं था, लेकिन अब मैं बहुत खतरनाक हो जाऊंगा। दरअसल दोस्तों, 9 अप्रैल को अविश्वास प्रस्ताव पारित होने से पहले आधी रात को सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे खोल दिए गए थे। अपने फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने 9 अप्रैल को हर हाल में प्रस्ताव पर वोटिंग कराने का आदेश दिया था। खान ने कहा कि ये देश मुझे 45 साल से जानता है, मैंने आज तक कोई कानून नहीं तोड़ा। क्रिकेट खेलता था तब भी मुझ पर कभी मैच फिक्सिंग के आरोप नहीं लगे। फिर मैंने ऐसा क्या किया कि आधी रात को कोर्ट के दरवाजे खोलने पड़ गए। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मोहन भागवत के बयान पर ओवैसी का पलटवार, कहा अखंड भारत के मुद्दे पर आमने सामने। जी हां दोस्तों, देश में अखंड भारत के मुद्दे को लेकर सियासत गर्माती नजर आ रही है। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत के अखंड भारत वाले बयान पर एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने टिप्पणी कर एक नए विवाद को जन्म दे दिया। इससे पहले शिवसेना नेता संजय राउत भी इस मुद्दे पर बयान दे चुके हैं। दोस्तों, ओवैसी ने गुरुवार को कहा कि अखंड भारत का निर्माण बीते आठ सालों में क्यों नहीं हुआ, भागवत आने वाले पंद्रह सालों में अखंड भारत बनाने की बात क्यों कर रहे हैं। ओवैसी ने पूछा कि आरएसएस प्रमुख किस आधार पर अखंड भारत के निर्माण की बात कर रहे हैं।
भागवत का कहना है कि सनातन धर्म ही हिंदू राष्ट्र है। पंद्रह साल में भारत फिर से अखंड भारत बनेगा, यह सब हम अपनी आंखों से देखेंगे। आरएसएस प्रमुख ने कहा कि वैसे तो संतों की ओर से ज्योतिष के अनुसार 20 से 25 साल में भारत फिर से अखंड भारत होगा ही। अगर हम सब मिलकर इस कार्य की गति बढ़ाएंगे तो 10 से 15 साल में भारत अखंड भारत बन जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आलिया रणवीर वेडिंग। रणवीर ने आलिया को मीडिया के सामने गोदी में उठाया, पंजाबी रीति रिवाज से हुई कपल की शादी। जी हां दोस्तों, रणबीर कपूर और आलिया भट्ट शादी के बंधन में बंध गए हैं। मुंबई के पाली हिल स्थित वास्तु अपार्टमेंट में दोनों ने पंजाबी रीति रिवाज से सात फेरे लिए। इससे पहले कपल की हल्दी चूड़ा सेरेमनी और कुल देवता की पूजा जैसी सभी रस्में हुई, जिनमें दोनों के फैमिली मेंबर्स, क्लोज फ्रेंड्स और कुछ सेलिब्रिटीज भी मौजूद रहे। अब दोस्तों सोशल मीडिया पर hashtag mister and Mrs Kapoor trend हो रहा है। शादी के बाद कपल ने घर के बाहर आकर मीडिया के सामने पहली पब्लिक अपीयरेंस दी। इस दौरान रणवीर ने आलिया को गोदी में उठा लिया, जिसका वीडियो सामने आ गया है। कपल अब सिद्धि विनायक मंदिर भगवान गणेश का आशीर्वाद लेने भी जाएंगे। दोस्तों रणवीर आलिया की वेडिंग अगले महीने ओटीटी पर स्ट्रीम भी की जाएगी। रिपोर्ट के मुताबिक 90 से 110 करोड़ रुपए में एक बड़े ओटीटी प्लेटफॉर्म को राइट बेचे गए हैं। दूल्हा दुल्हन के लिए स्पेशल वेन्यू रखा गया। आलिया के लिए विंगन बर्गर और रणबीर कपूर के लिए सुशी काउंटर लगवाया गया। दोस्तों दिल्ली के शेफ ने शादी के लिए खास चिकन, मटन, दाल मखनी, पनीर टिक्का, रोटी और तंदूर डिशेज बनाए। दोनों परिवारों से कुल 40 से 50 लोग ही शादी में पहुंचे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिका सेना के छोड़े हथियारों को पाकिस्तान भेज रहा है तालिबान, भारत के खिलाफ इस्तेमाल का है खतरा। जी हां दोस्तों, अफगानिस्तान में तालिबान पर पाकिस्तान को हथियार सप्लाई करने का आरोप लग रहा है। जिन हथियारों की तस्करी की जा रही है उनका इस्तेमाल भारत के खिलाफ सीमा पार झड़पों में किया जा सकता है। हालांकि तालिबान लगातार इस बात पर जोर देता आया है कि वो एक बेहतर तालिबान है। अगस्त 2021 में अफगानिस्तान से जाने के बाद अमेरिका के बहुत से हथियार वहीं छूट गए थे। इनमें से ज्यादातर हथियारों को डिसेंबल कर दिया गया है। कुछ हथियार अभी भी काम कर सकते हैं। काबुल पर कब्जा करने के बाद अमेरिका के हथियार तालिबान के हाथ लग गए थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगान हथियार डीलर तालिबान के लड़ाकों से ये हथियार खरीदकर पाक अफगान सीमा पर खुले आम दुकानों पर इन्हें बेच रहे हैं। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में फल और सब्जियां ले जाने वाले ट्रकों में इन हथियारों की तस्करी की जा रही है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, जम्मू कश्मीर में चार आतंकी ढेर, सुरक्षा बलों ने शोपियां में दहशतगर्दों का किया एनकाउंटर। मूवमेंट के दौरान आर्मी वैन पलटने से तीन जवानों की हुई मौत। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के शोपियां जिले के बड़ीगाम इलाके में गुरुवार को आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ में चार आतंकवादी मारे गए। मारे गए आतंकवादियों की पहचान अभी नहीं हो पाई है। मुठभेड़ स्थल के पास वाहन पलटने से तीन जवानों की भी मौत हो गई और वे शहीद हो गए। सुरक्षा बल अभी भी सर्च ऑपरेशन चला रहे हैं। अफसरों ने बताया कि आतंकवादियों के छिपे होने की जानकारी मिलने पर सुरक्षा बलों ने इलाके को घेर लिया था। इस पर आतंकवादियों ने गोलियाँ चलानी शुरू कर दी। इसका सुरक्षा बलों ने बखूबी जवाब दिया। वहीं चौवालीस आरआर के जवान चौगाम कैंप से एक वैन से बड़ी गाँव में मुठभेड़ स्थल की ओर जा रहे थे, तभी ड्राइवर ने गाड़ी से कंट्रोल खो दिया, जिसमें आठ जवान घायल हो गए। अस्पताल ले जाते समय दो ने दम तोड़ दिया, जबकि एक की उपचार के दौरान मौत हो गई। बाकी पाँच जवानों का शोपियां के जिला अस्पताल में इलाज चल रहा है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में बढ़ते कोरोना को लेकर एक्शन में केजरीवाल सरकार, प्राइवेट स्कूलों को जारी हुए नई एडवाइजरी। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस ने एक बार फिर से पैर पर पसारना शुरू कर दिया है। ऐसे में दिल्ली सरकार ने सतर्कता बरतते हुए नई एडवाइजरी जारी की है। गाइडलाइन के मुताबिक अगर स्कूल में एक भी कोरोना मामला मिले तो स्कूल को बंद कर दिया जाए या फिर उस विंग को बंद करने के लिए तैयार रहें। शिक्षा निदेशालय ने यह फैसला कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए लिया है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, कई स्कूली बच्चे कोविड संक्रमित पाए गए हैं। दिल्ली सरकार की गाइडलाइन में यह भी कहा गया है कि स्कूल में कोई भी कोरोना पॉजिटिव मामले मिलने पर तुरंत डीओई को इसकी जानकारी देनी होगी। इसके अलावा उस विंग या फिर पूरे स्कूल को बंद करना होगा। वहीं स्कूलों में कोरोना नियमों का सख्ती से पालन करना होगा। छात्रों और शिक्षकों को मास्क पहनना होगा, नियमित रूप से हाथ धोने होंगे। साथ ही स्कूल में सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन करना होगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पीएनजी के दाम में चार रुपए पच्चीस पैसे की बढ़ोतरी। जानिए आपके शहर में अब कितनी हो गई है कीमत। जी हां दोस्तों, petrol डीजल और एलपीजी की कीमतों में लगातार बढ़ोतरी के बाद अब रसोई gas के रूप में यूज होने वाली पीएनजी भी महँगी हो गई है। दोस्तों सरकार ने अब पीएनजी के दाम में चार रुपए पच्चीस पैसे की बढ़ोतरी कर दी है। दिल्ली एनसीआर में पीएनजी की सप्लाई करने वाली आईजीएल कंपनी के मुताबिक नई बढ़ोतरी चौदह अप्रैल से लागू हो गई है। इसके साथ ही गौतम बुद्ध नगर जिले में गुरुवार से पीएनजी के दाम पैंतालीस रुपए छियानवे पैसे प्रति स्टैंडर्ड क्यूबिक मीटर एससीएम हो गए हैं। गाजियाबाद, नोएडा और ग्रेटर नोएडा में अब इसी दाम पर पीएनजी मिलेगी। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, पंद्रह दिनों के अंदर पीएनजी की कीमतों में यह तीसरी बार बढ़ोतरी की गई है। करीब दस दिन पहले ही पीएनजी की कीमत में पांच रुपए पचासी पैसे की वृद्धि की गई थी। इससे पहले आईजीएल छह अप्रैल से पीएनजी को इकतालीस रुपए पचास पैसे प्रति एससीएम कीमत पर बेच रहा है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिका ने 328 सांसदों पर लगाया था बैन, रूस ने लिया बदला। जी हां दोस्तों, यूक्रेन के साथ चल रही जंग के बीच रूस पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों पर लगातार पलटवार कर रहा है। रूस ने ताजा कदम उठाते हुए अमेरिका के तीन सांसदों को ट्रेवल बैन लिस्ट में डाल दिया। इस लिस्ट में डालने का मतलब यह है कि ये सांसद अब रूस की यात्रा नहीं कर पाएंगे। दोस्तों रूसी विदेश मंत्रालय ने बुधवार को बयान जारी करके कहा कि अमेरिका ने इस साल 24 मार्च को रूसी संसद ड्यूमा के 328 सांसदों के खिलाफ ट्रेवल बैन लगाया था। इसके जवाब में रूस ने भी यूएस कांग्रेस के तीन सांसदों के खिलाफ ट्रेवल बैन का फैसला किया है। मंत्रालय ने कहा कि रूस निकट भविष्य में अपनी ट्रेवल बैन लिस्ट का विस्तार करने की योजना बना रहा है। रूस ने यह ताजा कदम तब उठाया जब अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने यूक्रेन को तोपखाने और हेलीकॉप्टर समेत विभिन्न खरीद हथियारों की खरीद के लिए यूक्रेन को 80 करोड़ डॉलर की सहायता की मंजूरी का ऐलान किया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, नंबर एक भुलक्कड़, सेकंड में खर्राटे शुरू, सऊदी के टीवी शो ने उड़ाया जो बाइडेन का मजाक। जी हां दोस्तों, सऊदी अरब ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन का एक वीडियो के जरिए जमकर मजाक उड़ाया। सऊदी अरब के एक सरकारी टीवी चैनल ने अपने शो में अमेरिकी राष्ट्रपति को एक भुलक्कड़ और बोलते बोलते सो जाने वाले एक शख्स के तौर पर दिखाया है। सोशल मीडिया पर यह वीडियो खूब वायरल हो रहा है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो बाइडेन के राष्ट्रपति बनने के बाद सऊदी और अमेरिका के संबंध काफी तनावपूर्ण है। रूस यूक्रेन के जंग के बीच तेल की कीमतों को लेकर सऊदी अरब क्राउन प्रिंस ने जो बाइडेन का टेलीफोन भी नहीं उठाया था। सऊदी अरब के स्टूडियो 22 ने जो बाइडेन को लेकर यह वीडियो बनाया है। इस वीडियो में अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस भी है, जो राष्ट्रपति को बाइडेन को बार बार नींद से जगाती और भूलने पर याद दिलाती रहती है। वीडियो से पता चलता है कि सऊदी अरब और अमेरिका के संबंध में कितनी खटास आ गई है। साथ ही सऊदी अरब बाइडेन के बारे में क्या सोचता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, petrol डीजल प्राइस, सस्ते petrol की उम्मीद पर लगा बड़ा झटका, नहीं घटेगी एक्साइज ड्यूटी। जी हां दोस्तों, पांच राज्यों के चुनाव परिणाम आने के बाद petrol और डीजल के रेट में तेल कंपनियों ने दस रुपए प्रति लीटर तक का इजाफा कर दिया। हालांकि चौदह अप्रैल को लगातार नौवें दिन तेल की कीमत में कंपनियों की तरफ से इजाफा नहीं किया गया। इससे आम आदमी ने भले ही रात की सांस ली हो, लेकिन महंगे petrol डीजल से अब भी आम आदमी को राहत मिलने वाली नहीं है। पिछले दिनों कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में कहा गया था कि सरकार की तरफ से petrol डीजल पर एक्साइज ड्यूटी में कटौती करने का विचार किया जा रहा है, लेकिन अब इकोनॉमिक टाइम्स में प्रकाशित खबर में दावा किया गया है कि सरकार भी महंगी कीमत से राहत देने के मूड में नहीं है। रिपोर्ट के अनुसार सरकार अभी petrol डीजल की बढ़ती कीमत पर फिलहाल राहत नहीं देगी। बताया गया है कि पेट्रोलियम मंत्रालय ने वित्त मंत्रालय के सामने तेल पर लगने वाले टैक्स पर कटौती का प्रस्ताव रखा था। इसमें कहा गया था कि लोगों को महंगे petrol डीजल से राहत दी जानी चाहिए। हालांकि वित्त मंत्रालय ने इस प्रस्ताव को मानने से इनकार कर दिया। इसके बाद दोस्तों जाने अगली बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दीजिए, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर करें, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज़ पसंद आ रही है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं अगली बड़ी खबर। ट्विटर को खरीदने के लिए एलन मस्क ने लगाई बोली, दिया इकतालीस बिलियन डॉलर का ऑफर। जी हां दोस्तों, टेस्ला के सीईओ और अरबपति एलन मस्क लोकप्रिय माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर में काफी दिलचस्पी ले रहे हैं। कंपनी बोर्ड का हिस्सा बनने के कुछ ही दिन बाद उन्होंने ट्विटर को खरीदने के लिए बोली लगा दी। मस्क ने इकतालीस मिलियन डॉलर में कंपनी को खरीदने की पेशकश की है। एक एक्सचेंज फाइलिंग के मुताबिक मस्क ने ट्विटर को खरीदने के लिए चौवन डॉलर प्रति शेयर की पेशकश की। यह एक अप्रैल को कंपनी के शेयर प्राइस के अड़तीस फ़ीसदी प्रीमियम पर है, जब उन्होंने कंपनी में नौ फ़ीसदी शेयर खरीदने का खुलासा किया था। प्री मार्केट ट्रेडिंग में ट्विटर के शेयर बारह फ़ीसदी उछले हैं। दोस्तों, ट्विटर के चेयरमैन ब्रेट टेलर को लिखे एक पत्र में एलन मस्क ने कहा कि निवेश करने के बाद से अब मुझे एहसास हुआ है कि कंपनी न तो इस सामाजिक एनवायरनमेंट को अपने मौजूदा स्वरूप में विकसित करेगी और न ही पूरा काम करेगी। ट्विटर को एक प्राइवेट कंपनी के रूप में बदलने की जरूरत है। मस्क ने आगे कहा कि मेरा ऑफर बेस्ट और फाइनल है और अगर इसे स्वीकार नहीं किया जाता तो मुझे शेयर होल्डर्स के रूप में अपनी स्थिति पर पुनर्विचार करने की आवश्यकता होगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, आईफोन 14 सीरीज की कीमतें हुई लीक। आईफोन मिनी को मैक्स वेरिएंट से रिप्लेस करेगी कंपनी। जानिए आपको किस मॉडल पर कितनी चुकानी पड़ेगी कीमतें। जी हां दोस्तों, एप्पल सितंबर में आईफोन 14 सीरीज लॉन्च करने वाला है, लेकिन इससे पहले ही कीमतें लीक होने की खबर है। एप्पल लिंक्स प्रो का दावा है कि आईफोन 13 सीरीज के मुकाबले आईफोन 14 सीरीज महंगी होगी। दावा है कि आईफोन 14 के चार वेरिएंट्स लॉन्च किए जाएंगे। इनमें आईफोन 14, आईफोन 14 मैक्स, 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स शामिल है। इस बार आईफोन मिनी वेरिएंट लॉन्च नहीं किया जाएगा। कीमतें लीक्ड की बात करें तो आईफोन 14 की कीमत सात सौ निन्यानवे डॉलर यानी कि साठ हजार रुपए से शुरू होगी। ये लीक्ड प्राइस अमेरिकी बाजार के हिसाब से है। भारत में आमतौर पर करीब पांच से दस हजार रुपए ज्यादा ही कीमतें होती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दुनिया भर में महंगाई की मार, यूरोप में सामान खरीदने की सीमा कर दी गई है तय। जी हां दोस्तों, रूस यूक्रेन युद्ध से इन दोनों देशों का तो नुकसान हुआ ही है, साथ ही इससे दुनिया के कई देशों को महंगाई की आग में धकेला गया है। लगातार बढ़ते कच्चे तेल की कीमतों ने भारत समेत दुनिया के तमाम देशों की मुसीबतें बढ़ा दी है। खाने पीने की चीजों से लेकर ईंधन की कीमतें आसमान छू रही है। कई देशों में महंगाई के विरोध में प्रदर्शन हो रहे हैं, वहीं कई जगह ये चुनावी मुद्दा बनता जा रहा है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गूगल ने आईफोन यूजर्स के लिए पेश किया स्विच टू एंड्रॉइड ऐप। काफी दिनों से था इंतजार। जी हां दोस्तों, टेक दिग्गज गूगल ने अमेरिका सहित कुछ देशों में ऐप स्टोर पर अपना सबसे बहुप्रतीक्षित स्विच टू एंड्रॉइड ऐप चुपचाप लॉन्च कर दिया है। टेक क्रंच के अनुसार ऐप यूजर्स को अपने नए एंड्रॉइड फोन पर अपने कॉन्टैक्ट्स, कैलेंडर, फोटो और वीडियो इंपोर्ट करने में मदद करके मोबाइल प्लेटफॉर्म्स के बीच ट्रांजिशन को आसान बनाएगा। ऐप यूजर्स को यह भी निर्देश देता है कि अपनी नई डिवाइस पर टेक्स्ट मैसेज पाने के लिए एप्पल के आई मैसेज को कैसे बंद करें और उन्हें अपनी फोटोज और वीडियोज लाइब्रेरी को एंड्रॉइड में माइग्रेट करने के लिए आईक्लाउड से कनेक्ट कैसे करें। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गोल्ड सिल्वर प्राइस टुडे, सस्ता हो गया है सोना, जानिए सोने और चांदी दोनों के दाम। जी हां दोस्तों, पिछले सत्र में तेज बढ़त के बाद सप्ताह के तीसरे कारोबारी दिन बुधवार को सोने की कीमत लगभग सपाट रही। मजबूत अमेरिकी डॉलर ने सराफा बाजार की बढ़त को सीमित कर दिया। इसी बीच अमेरिकी मुद्रास्फीति के आंकड़ों और यूक्रेन संकट पर चिंताओं के बाद कमजोर ट्रेजरी यील्ड ने पीली धातु में खरीद का समर्थन किया। दोस्तों मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज एमसीएक्स पर सोना वायदा जीरो पॉइंट ग्यारह फीसदी यानी कि उनसठ रुपए की गिरावट के साथ बावन हजार आठ सौ रुपए प्रति 10 ग्राम पर आ गया। वहीं दोस्तों चांदी हल्की सी मजबूती यानी कि अठारह रुपए की मामूली तेजी के साथ अड़सठ हजार आठ सौ आठ रुपए प्रति किलोग्राम पर कारोबार कर रहा था। इसके अलावा दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात की जाए तो इंटरनेशनल मार्केट में सोना उन्नीस सौ छिहत्तर डॉलर प्रति औंस जबकि चांदी पच्चीस पॉइंट चौहत्तर डॉलर प्रति औंस पर कारोबार कर रही थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राजनीतिक संकट के बीच पाकिस्तान को आर्थिक मोर्चे पर भी लगा झटका। जी हां दोस्तों, राजनीतिक संकट से गुजर रहे पाकिस्तान को आर्थिक मोर्चे पर भी झटका लगा है। इमरान खान को सत्ता से हटाए जाने के बाद शहबाज शरीफ को नया प्रधानमंत्री बनाया गया। दूसरी तरफ पाकिस्तानी इकोनॉमी की हालत भी खराब चल रही है। इसी बीच पाकिस्तान के लिए एक और बुरी खबर आई है। अब वर्ल्ड बैंक ने चालू वित्त वर्ष के लिए पाकिस्तान की आर्थिक वृद्धि दर का अनुमान घटाकर चार पॉइंट तीन प्रतिशत कर दिया है। यह पिछले वर्ष के मुकाबले करीब एक प्रतिशत कम है। दोस्तों वर्ल्ड बैंक की तरफ से कहा गया कि इमरान सरकार की तरफ से अंतिम समय में ऊर्जा सब्सिडी देने के फैसले से बजट पर अतिरिक्त बोझ पड़ा है। इतना ही नहीं, इससे अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यक्रम के लिए भी जोखिम पैदा हुआ है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ट्रेन में अंधाधुंध गोलियां चलाने वाला आरोपी हुआ गिरफ्तार, चाबी से मिला सुराग। जी हां दोस्तों, अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर के ब्रुकलिन में एक मेट्रो ट्रेन पर हुए हमले में वांछित एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। इस हमले में दस लोग गोलियों से घायल हो गए थे। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक मंगलवार को ब्रुकलिन में भीड़ से भरी ट्रेन के अंदर अटैक किया गया था। इस हमले में दस लोग घायल हो गए थे। इस हमले के बाद पुलिस ने बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान शुरू किया था। आखिरकार मैनहट्टन के एक गांव से बासठ साल के आरोपी फ्रैंक आर जेम्स को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि पुलिस ने मंगलवार को कहा था कि मामले में संदिग्ध पाए गए जेम्स से पूछताछ की जा रही है। इसकी वजह यह थी कि उसने स्वतः ही हमले से जुड़ी एक वैन किराए पर ली थी। उस वक्त तक यह निश्चित नहीं था कि वह शूटिंग के लिए जिम्मेदार था या नहीं। मेयर एरिक एडम्स ने बुधवार सुबह मीडिया से बात करके जेम्स को हिरासत में लिए जाने की पुष्टि की। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अहमदाबाद एयरपोर्ट में महिला के पास से मिली बयालीस करोड़ से अधिक कीमत की ड्रग्स हुई गिरफ्तार। जी हां दोस्तों, राजस्व खुफिया निदेशालय यानी कि डीआरआई ने जिम्बाब्वे की एक महिला यात्री को अहमदाबाद हवाई अड्डे से ड्रग्स के साथ पकड़ा। महिला ड्रग्स की भारी मात्रा अपने हैंडबैग की चेचिस में छिपाकर ले जा रही थी। डीआरआई अधिकारियों को उसके पास से मादक पाउडर के चार प्लास्टिक बैग में छह किलो जो कि तियालीस करोड़ रुपए वैल्यू की हेरोइन की दवाएं मिली। डीआरआई ने महिला को गिरफ्तार कर लिया और मामले की जांच की जा रही है। दोस्तों डीआरआई के अधिकारियों ने महिला को बारह अप्रैल को एक महिला को अहमदाबाद हवाई अड्डे से गिरफ्तार किया जो अबू धाबी से यहां आई थी। अधिकारियों को सूचना मिली थी कि जिम्बाब्वे से एक महिला ड्रग्स लेकर अहमदाबाद हवाई अड्डे पर पहुंच रही है। अधिकारियों ने जब उसके निजी सामान की तलाशी ली तो उसके पास से प्लास्टिक की थैली में बयालीस करोड़ से अधिक की पांच किलो नौ सौ ग्राम हेरोइन बरामद हुई। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, भारत दौरे पर जासूसी करने गई थी पाकिस्तानी क्रिकेटर्स की पत्नियां, पूर्व पीसीबी चीफ का बयान। जी हां दोस्तों, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के पूर्व चेयरमैन ज़ाका अशरफ ने एक हैरान करने वाला बयान दिया है। ज़ाका अशरफ ने बताया कि साल 2012-13 में भारत के दौरे के दौरान पीसीबी ने पाकिस्तान क्रिकेटरों के साथ उनकी पत्नियों को भेजा था ताकि खिलाड़ियों पर निगरानी रखी जा सके। भारत और पाकिस्तान के बीच आखिरी बार सीरीज 2012-13 में खेली गई थी। ज़ाका अशरफ ने कहा कि मेरे कार्यकाल के दौरान जब हमारी टीम भारत दौरे पर गई थी तो मैंने सलाह दी थी कि खिलाड़ियों की सभी पत्नियां उनके साथ होंगी। यह निर्णय इसलिए लिया गया ताकि कोई विवाद पैदा न हो, क्योंकि भारतीय मीडिया हमेशा इसकी तलाश में रहता है। पत्नियों को भेजने का मकसद खिलाड़ियों पर भी नजर रखना था। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राज ठाकरे के लाउड स्पीकर वाले बयान से एमएनएस में ही फूट, स्टेट सेक्रेटरी इरफान शेख ने छोड़ी पार्टी। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में जब से मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने मस्जिदों में लाउड स्पीकर का मुद्दा उठाया है, राज्य की राजनीति में विवाद बढ़ता जा रहा है। अब महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के राज्य सचिव इरफान शेख ने पार्टी छोड़ दी है। वे राज ठाकरे के लाउड स्पीकर वाले बयान से नाराज बताए जा रहे हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज ठाकरे ने कुछ दिन पहले महाविकास अघाड़ी सरकार को अल्टीमेटम देते हुए कहा था कि तीन मई से पहले तक हर मस्जिद से लाउड स्पीकर हटा लिए जाएं, वरना उनकी पार्टी के कार्यकर्ता हर मस्जिद के बाहर लाउड स्पीकर पर हनुमान चालीसा चलाएंगे। अब उनके उसी बयान के बाद से राज्य की राजनीति में उबाल आ गया है। एक तरफ शिवसेना उन्हें बीजेपी की बी टीम बता रही है तो दूसरी तरफ पार्टी के ही कुछ नेता इससे असहज नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में इरफान शेख ने एमएनएस छोड़ने का फैसला किया। वैसे राज ठाकरे जरूर इसे धार्मिक मुद्दा ना बताकर सामाजिक मुद्दा बता रहे हैं। उनकी नजरों में लाउड स्पीकर की वजह से सभी को परेशानी होती है, लेकिन जिस अंदाज में उनकी तरफ से यह बयान आया, विवाद कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है। तो दोस्तों यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हाँ दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। राज्यसभा सदस्य का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? जी हाँ दोस्तों, अगर आप जानते हैं कि राज्यसभा के एक सदस्य का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चले जाते हैं लक्की विजेता के रूप में तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।